पटना हाईकोर्ट के आदेश पर राज्य निर्वाचन आयोग ने नोटिफिकेशन जारी कर नगर निकाय चुनाव के प्रथम चरण 10 अक्टूबर और द्वितीय चरण 20 अक्टूबर के प्रस्तावित मतदान की तिथि को स्थगित कर दिया है। पटना हाईकोर्ट के फैसले के आधार पर राज्य निर्वाचन आयोग के नोटिफिकेशन के बाद राजनीतिक दलों में हाईकोर्ट के फैसले को लेकर आरोप प्रत्यारोपों का दौर जारी है। इसी कड़ी में कल पटना में जदयू संसदीय बोर्ड के अध्यक्ष उपेंद्र कुशवाहा ने राज्य सरकार की ओर से अपनी बात रखते हुए कहा कि अतिपिछड़ों के आरक्षण के बिना नगर निकाय का चुनाव नहीं होगा।
और अभी यहाँ या दूसरे राज्यों में कोर्ट ने ट्रिपल टेस्ट में कहा कि पिछड़ेपन का आंकड़ा लाइए, इसलिए कोर्ट ने एक नई व्यवस्था दे दी। अगर इन लोगों ने आंकड़ा दे दिया होता, सेंसस 10 साल पर होता है हमारे यहाँ, उस सेंसस के साथ जात की गिनती भी कराते रहते तो कोई अलग से आंकड़ा जुटाने के लिए कोई कमीशन की जरूरत ही नहीं पड़ती। तो इन लोगों ने जो रवैया अपनाया है, उस रवैया के चलते कोर्ट में ऐसी स्थिति बनी है और इन लोगों की कोशिश वही है कि सारे मामलों को जो रिजर्वेशन से संबंधित है, अंततः 27% रिजर्वेशन को भी हम उलझा दें, तो यह इनकी कोशिश है। लेकिन ध्यान रखें, भाजपा।
इधर भारतीय जनता पार्टी निर्वाचन आयोग के नोटिफिकेशन के बाद उत्पन्न स्थिति के लिए राज्य सरकार को जिम्मेदार ठहरा रही है। कल पटना में वरिष्ठ भाजपा नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री रविशंकर प्रसाद ने कहा कि इसके लिए मुख्यमंत्री जिम्मेदार हैं।
हाईकोर्ट ने भी कहा है, सुप्रीम कोर्ट ने भी कहा है, चुनाव आयोग एक आजाद बॉडी, इंडिपेंडेंट बॉडी है। तो क्यों चुनाव आयोग को गलत दबाव देकर, गलत लॉ मिनिस्ट्री के एडवाइस पर चुनाव करने के दबाव बनाया जा रहा था? यह और गंभीर सवाल है। तो एक तो आप सुप्रीम कोर्ट की बात नहीं मानती आपकी सरकार, और चुनाव आयोग पर दबाव देती है, यह और भी दुर्भाग्यपूर्ण है और भर्त्सना योग्य है, और मैं इसकी भर्त्सना करता हूं। हम उम्मीद करते हैं कि सरकार समझेगी और संभलेगी। मैं फिर रिपीट करूंगा, 6-6 सुप्रीम कोर्ट के फैसले हैं। जहां तक हमारी पार्टी का सवाल है, हम अति पिछड़ा के हक की लड़ाई लड़ते रहेंगे। उनको उचित अवसर मिले, उचित रिप्रेजेंटेशन मिले, ये हमारी प्राथमिकता होगी और कानूनी रूप से प्रक्रिया चले, इसके लिए हम पूरी लड़ाई लड़ेंगे।